नमस्कार दोस्तों, अगर आपको एक बढ़िया सा induction cooktop खरीदना है तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करेंगे पांच सबसे बढ़िया induction cooktops का जो कि आप ले सकते हो। तो इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो शुरू करते हैं नंबर पांच पे जो सबसे बढ़िया induction cooktop आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Bajaj Majesty का ICX Neo induction cooktop, ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है दो हजार दो सौ पचास यानी two thousand two hundred and fifty rupees में। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज बता देना चाहूंगा कि यहाँ पे जितने भी induction cooktops की प्राइसेस मैं आपको बता रहा हूं, हो सकता है बाद में जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इनका प्राइसेस थोड़ा सा वैरी कर जाए, तो इसके लिए मैंने हर एक induction cooktop का नीचे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका बेस्ट बाय लिंक दे के रखा है, वहां पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और इनको खरीद भी सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं, ये जो बजाज का induction cooktop है इसका हम लोग करते हैं रिव्यू। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसका जो पावर कैपेसिटी है सोलह सौ वाट का पावर कैपेसिटी मिल जाता है और इसमें आपको काफी बड़ा सा हीटिंग सरफेस देखने को मिल जाता है जो कि काफी सूटेबल होता है अरे साइज की पैन्स को इसके ऊपर रखने के लिए। तो इस induction cooktop में आपको जो है वेरिएबल टेम्परेचर सेटिंग का फंक्शन मिल जाता है, टाइम सिलेक्शन का फंक्शन मिल जाता है और इसके मदद से आप जो है अपने कुकिंग नीड्स के अकॉर्डिंग इसको कस्टमाइज कर सकते हो और अपना खाना बना सकते हो। इस induction cooker में आपको जो है सात प्रीसेट मेनू ऑप्शन दिया जाता है जो कि सूटेबल होता है सभी तरह की इंडियन और वेस्टर्न स्टाइल कुकिंग के लिए, जिसे आप बॉइलिंग कर सकते हो, फ्राइंग कर सकते हो, करी बना सकते हो, डोसा रोटी बना सकते हो, इडली बना सकते हो, मिल्क बना सकते हो या फिर चाय भी बना सकते हो इसमें। तो इसके अंदर एक डिजिटल एलईडी डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है, तो ये काफी हेल्पफुल होता है जब आप इसके अंदर खाना बना रहे हो। तो इसका अगर मैं ऊपर की सरफेस की बात करूं तो इसमें आपको एक semi polished crystal glass body देखने को मिल जाता है 260 mm बाई 260 mm साइज का, जो कि काफी एलिगेंट लुकिंग है और काफी अच्छा डिजाइन में भी है। और इसमें जो है आपको एक साल का वारंटी भी मिल जाता है इस induction cooktop के ऊपर। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे चौथे नंबर पे जो सबसे बढ़िया induction cooktop आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Pigeon By Stovekraft का Acer Plus induction cooktop, ये कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है सत्रह सौ रुपये यानी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं इस पीजियन की induction cooktop का कंप्लीट रिव्यू। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसका जो कंट्रोल पैनल है ना, बहुत बढ़िया कंट्रोल पैनल मिल जाता है, फेदर टच कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिलता है और इसमें आपको एक प्रीसेट ऑटो स्विच ऑफ का टाइमर भी दिया जाता है। पावर रेटिंग की बात करूं तो अठारह सौ वाट का पावर रेटिंग इसमें आपको मिलता है और इसमें आठ प्री डिफाइंड मेन्यू ऑप्शन दिया जाता है और इसके साथ साथ एक एलईडी डिस्प्ले भी देखने को मिलता है टेम्परेचर इंडिकेट करने के लिए। इस Cooktop में आपको जो है हाई ग्रेड इलेक्ट्रिकल सर्किट्स देखने को मिल जाता है, जो कि शॉर्ट सर्किटिंग से भी बचाता है। तो इसका जो ऊपर का जो प्लेट है वो जो है काफी हाई टेम्परेचर को विथस्टैंड कर सकता है और तो ऐसे में ये जो इंडक्शन है काफी ड्यूरेबल होता है और लंबे समय तक टिक भी जाता है। इसका जो कॉर्ड लेंथ है वो काफी लंबा है, 1.5 मीटर का आपको कॉर्ड लेंथ दिया जाता है और इस induction cooker को यूज करके आप जो है डोसा बना सकते हो, रोटी बना सकते हो, डीप फ्राई कर सकते हो, इडली बना सकते हो, मिल्क को गर्म कर सकते करी भी बना सकते हो। वारंटी की बात करूं तो इसमें भी आपको एक साल का वारंटी मिल जाता है। तो आगे बात करते हैं यहाँ पे तीसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया induction cooktop आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है उषा का Cook Joy 3616 1600 watt induction cooktop, ये कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको दो हजार रुपए यानी टू थाउजेंड रुपीज में मिल जाता है। तो इसका भी हम लोग करते हैं रिव्यू और बात करते हैं इस उषा की induction cooktop के बारे में। तो इस induction cooker में जो है हीट जो है यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट होता है पूरे यूटेंसिल के सरफेस के ऊपर। ऐसे में आपकी फूड जो है बर्न आउट बिल्कुल नहीं होता और आपके खाना जो है बहुत ही अच्छी तरीके से आप बना सकते हो। तो अगर मैं इसकी डिजाइन की बात करूं तो ये काफी स्लिम और एलिगेंट डिजाइन से बनाया गया है और ये जो है काफी मिनिमम स्पेस लेता है आपकी किचन पे। इसमें आपको देखने को मिलता है एंटी स्किड फिट जो कि इसे स्लिप होने से प्रोटेक्ट करता है और इसमें आपको एक वोल्टेज फ्लक्चुएशन का भी का एक प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। इसमें आपको पांच प्रीसेट कुकिंग मेनूज देखने को मिल जाता है जिसे यूज करके आप वैरायटी ऑफ डिशेस जो है बना सकते हो। तो ये इंडक्शन टॉप बना है कॉपर कॉइल से और इसका जो पावर रेटिंग है आपको 1600 वाट का देखने को मिलता है। एक्स्ट्रा लॉन्ग कॉर्ड भी आपको इसमें देखने को मिलता है 1.2 मीटर्स की लेंथ का। वारंटी भी आपको इसमें एक साल का मिल जाता है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया induction cooktop आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है फिलिप्स का वीवा कलेक्शन का 2100 watt induction cooktop. तो ये कुछ दिखने में ऐसा है। इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है फोर थाउजेंड रुपीज यानी चार हजार रुपए में। तो जानते हैं इसमें क्या क्या है खास और करते हैं इस फिलिप्स की induction cooktop का कंप्लीट रिव्यू। तो इसका जो पावर रेटिंग है काफी बढ़िया है, 2100 वाट का पावर आपको दिया जाता है। तो इससे जो है काफी जल्दी आप खाने को बना सकते हो। इसमें आपको high quality full glass panel देखने को मिल जाता है जिसके ऊपर आपको काफी प्रीमियम फिनिश देखने को मिलता है और इसमें आपको एक सेंसर टच कीज भी देखने को मिलता है जिससे कि आप काफी इजीली इस induction cooker को यूज कर सकते हो। इसका जो ग्लास पैनल है काफी स्लीक है और स्टर्डी ग्लास से बनाया गया है और इसके चलते आपको जो है काफी इजी रहता है कुकिंग करना और काफी फास्ट जो है कुकिंग हो जाता है। तो ये यूज करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन टेक्नोलॉजी और इसके मदद से काफी हाई हीटिंग एफिशिएंसी इसका है और इसके लिए ये जो है खाने को जो है बहुत ही जल्दी बना देता है कन्वेंशनल गैस स्टोव के मुकाबले। इसके अंदर आपको जो है एक कूल टच सरफेस भी देखने को मिलता है जो साइड वाला सरफेस है और जो ऑटो ऑफ प्रोग्राम भी इसमें दिया गया है ताकि आप सेफली जो है कुकिंग कर सको।
इसमें आपको 10 प्रीसेट मेनू देखने को मिलता है तरह तरह की इंडियन रेसिपीज को बनाने के लिए। तो इसमें जो है जब भी आप खाना बना रहे हो तो आप जो है टाइम सेटिंग सेलेक्ट कर सकते हो जीरो से तीन घंटे तक का। और इसमें आपको 24 आवर का प्रीसेट टाइमर फंक्शन भी दिया जाता है ताकि आप डिलेट कुकिंग का फीचर भी उठा सको। और इसमें जो है आपको 24 आवर की प्रीसेट टाइमर फंक्शन भी दिया जाता है जो कि आपको डिलेट कुकिंग करने में भी मदद करता है। और इसका भी आपको एक साल का वारंटी मिल जाता है इस induction cooktop के ऊपर। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नंबर वन पे जो सबसे बढ़िया यहाँ पे induction cooktop आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Prestige का PIC 1900 watt induction cooktop, तो ये कुछ दिखने में ऐसा है। और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है पच्चीस सौ रुपए यानी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में। तो इसका भी हम लोग करते हैं रिव्यू और बात करते हैं इस Prestige की induction cooktop के बारे में। तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है काफी यूनिक पावर सेवर टेक्नोलॉजी, जहां पे induction cooktop जो है डायनेमिकली मॉनिटर करता है वेसल की टेम्परेचर और उसके हिसाब से जो है पावर लेवल को एडजस्ट करता है बेस्ड ऑन कि कितने साइज का आप यूटेंसिल वहां पे डाले हो। तो अगर आपने बड़ा डायमीटर का एक वेसल या यूटेंसिल्स डाले हैं तो पावर लेवल आपको ज्यादा चाहिए होगा, तो उस हिसाब से जो है वो टेम्परेचर को भी मॉनिटर करता है और पावर लेवल को भी एडजस्ट करता है। अगर आपने छोटा वेसल्स डाला है तो वहां पे जो है ज्यादा पावर नहीं चाहिए, वहां पे जो है टेम्परेचर आपको ज्यादा नहीं चाहिए, तो उस हिसाब से वो सिलेक्ट करता है। तो, तो इस induction cooktop में आपको जो है बिल्कुल अनसील्ड वे में फेदर टच बटन्स मिल जाता है, तो ऐसे में पानी अंदर घुसने का चांसेस नहीं रहता कुकटॉप के अंदर। तो इसके अंदर आपको टाइमर बटन भी दिया जाता है, जिसके मदद से आप जो है टाइमर बटन को प्रेस करके प्लस या माइनस दोनों यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, उसके प्रेस करके आप जो है टाइम को सेट कर सकते हो। और इसमें आपको एक पॉज का भी फंक्शन दिया गया है, ताकि अगर आप कभी खाना बना रहे हो आपको पॉज करना है इंडक्शन को, फिर आके आपको स्टार्ट करना है वहीं से, तो आप वो भी यहाँ पे कर सकते हो। तो काफी यूनिक फीचर आपको इस Prestige की induction cooktop पे मिल जाता है। इसमें आपको एक ऑटोमेटिक कीप वार्म का फंक्शन भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपके खाने को ऑटोमेटिकली चार घंटे तक वार्म रखता है अगर आप खाने को इस इंडक्शन के ऊपर रखते हो तो। इसका जो एंटी मैग्नेटिक वॉल्स है वो ये इंश्योर करता है जो ब्लैक ग्लास पैनल है वो खाली सेंटर में ही हीट हो और बाकी जो रिमेनिंग सरफेस है इंडक्शन का वो जो है हमेशा कूल रहता है। तो आप अगर टच भी कर देते हो तो कोई इशू नहीं होता है। तो ये कुकटॉप में आपको जो है इंडियन मेनू ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, जिसके मदद से आप ऑथेंटिक इंडियन फूड्स बना सकते हो, जैसे चपाटीज, इडलीज, करीज, डोसाज। वारंटी की बात करूं तो इसमें भी आपको जो है एक साल का वारंटी मिल जाता है इस induction cooktop के ऊपर।
तो ये था सबसे बढ़िया पांच induction cooktops जो कि आप ले सकते हो। इन सभी इंडक्शन कुकर्स का, का मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका बेस्ट बाय लिंक दे के रखा है, वहां पे जाके आप जो है इनको चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और अपना मन पसंदित induction cooktop को खरीद भी सकते हो। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इन induction cooktop से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।